बिम्ला, अरे सुनती हो क्या? अरे सुनो बिम्ला, आज हमारा दीपक साथ वर्सका हो गया है आज उसका जनम दिन है, बताईए उसकी जनम दिन पर क्या प्रोग्राम किया जाए? हाँ जी मुझे पता है, आज मेरे लाडले का जनम दिन है, कैसे भूल सकती हूँ मा हूँ मैं उसकी? हाँ तो बताओ, आज उसके जनम दिन पर क्या-क्या बनवाया जाए? और उसके कपड़े बगेरा? अरे तुम कपड़ों की चिंता मत करो, वो सम मैंने पहले से खरीद के रख दी हैं, मैंने पहले ही तैयारी कर ली हैं, बस आप एक काम कीजिए, अपने दीपक के लिए एक सोने के चैन बनवा दीजिए अरे सुनो बिमला, चैन तुम्हें बनवा दूँगा, लेकिन अभी हमारा दीपक बहुत छोटा है, वो कहीं गेर देगा, या कोई रहा चलता हुआ उससे छीन कर ले जाएगा, अभी थोड़ा सा और बड़ा होने दो, फिर उसके लिए चैन बनवा दूँगा, समझी? आप हमेशा ऐसी ही बाते करते हो, हमने जब भी किसी काम के लिए कहा है, कोई न कोई बहाना बना के टाल मटोल कर देते हो, वो हमारी पड़ोसन है न निर्मला, उसका पती तो आपकी हैसियत के सामने कुछ भी नहीं है, पिछले महीने उसके बेटे का जनम दिन था, उसने उ तुम हो की, बस ऐसे टाल मटोल करते रहते हो, हम, ओहो, विमला देवी तुम तो नाराज हो गई, अरे भाई, हम तो इसलिए कह रहे थे, कि दीपक अभी छोटा है, लेकिन अब जब तुम मान नहीं रही हो, तो दीपक के लिए हम दो तोले की चैन बनवा देते हैं, आज ही लेकर आएंगे, अब तो ठीक है, तुम तो बेकार में ही गुस्सा हो जाती हो, चलो खुश हो जाओ, जै श्री शाम, जै श्री शाम, क्या बात है भावी, भीया ने कुछ कह दिया, क्या? अरे नहीं किशन भीया, ऐसी कोई बात नहीं है, अरे किशन, मैं तो तुम्हारी भावी से ऐसे ही मजाग कर रहा था, जूट के बोल रहे हो जी, क्या तुमने मेरा दिल नहीं दुखाया, ऐसा एक बार नहीं, कई बार हुआ है, क्यों बड़े भीया, भावी सच बोल दिया ना, अरे भावी किशन, अपनी भावी से ही पूछ लो सच क्या है, अरे भावी, भावी भावी बता दो क्या बात हुए, किशन भावी, आज दीपक का जनम दिन है, मैंने इन से कहा कि दीपक के जनम दिन पर उसको एक सोने की चैन दिला दो, बस लगे मना करने तो मैं भी चुप हो गई, बड़े भीया मान लो भावी की बात, और लादो एक प्यारी से जनम हमारे दीपक के लिए, अरे किशन, मैंने तुम्हारी भावी से कह दो दिया, कि मैं लियाऊंगा चैन, अरे उसकी अलावा और भी तो तैयारियां करनी है, उनके बारे में भी तो सोचो, सोच न क्या है, शाम को केक काटने के बाद खाने के पूरी तैयारी है, बस अब जल्दी जाकर, मेरा मतलब ये है कि, हमारे बेटे के लिए चैन ले आना, बड़े भी ये मैं कहना चाहरा था कि, शाम को दीपक को ले जाकर, शाम बाबा के मंदिर में परशाद चढ़ाकर, उनका भी आशिरवाद ले ले लेते हैं। हाँ किशन, कहे तो तुम सही रहे हो, तुम एक काम करना, तुम दीपक को साथ लेकर, और परशाद चढ़ा करके, बाबा का आशिरवाद ले लेना, तब तक मैं और तुमारी भावी, यहां की व्योस्ता देखते हैं। और हाँ, अपने घर पर फोन कर लो, वो कही नाराज ना हो जाएं। मैं क्यों फोन करूँ, सस्राल वाले तुमारे हैं। बुलाना चाहो या नहीं, तुम्हारी भरजी है, मैं कुछ नहीं जानती। ठीक है विमला देवी, मैं ही अपने सुस्राल वालों को नोता दूँगा, तुम अपने पड़ाऊसनों को बुलाने जाओ, नहीं तो वो नाराज हो जाएंगी। ठीक है, मैं जाती हूँ, लेकिन तुम भी जल्दी जाओ, और सुनार के हाँ से, दीपक के लिए बड़ी सुन्दर सी चैन लेके आनो, जल्दी जाओ, समय बहुत हो रहा है। जाता हूँ बाबा, जाता हूँ, और कोई हुकम मेरे आका? और कुछ नहीं जी, अरे हाँ याद आया, आप जब बापस आओ न, तो फूल माला लेते आना, उधर से। अरे भाई, ये फूल माला किसलिए? क्या करोगी इन फूल मालाओं का? एक आपके गले में डालूंगे, एक अपने गले में डालूंगी। अरे आप तो कुछ समझते नहीं हूँ, दीपक को पहले हम फूल माला पहनाएंगे, फिर उसे अपने हाथों से चैन पहनाओंगी। ये भी खूब रही, चैन लाए हम, और पहनाओ आप। अरे आप ही पहना देना, पहले लेकर तो आईए। ठीक है, मैं जा रहा हूँ, तुम घर का काम समालो। और हाँ सुनो, जल्दी आना, कहीं रास्ते में लग जाओ दोस्तों से बतियाने, याद रखना। ठीक है, जल्दी आ जाओंगा, अब मैं जाओं तुम कहो तो। हाँ हाँ, जाओ, मैं कब रोक रही हूँ, बस याद रखना, जल्दी आ जाना। भाबी, भाबी, कहो भाबी। कहो भाबी, भाबी दीबक कहा है, उसे बुलाओ, मुझे उसे श्याम बाबा के मंदिल लेके जाना है। खेल रहा होगा भार, अब भी बुला के लाती हूँ। ये लो किशन भाईया, आ गया दीबक। दीबक बेटा जल्दी से त्यार हो जाओ। क्यूं चाचा जी? मुझे तुझे लेकर के शाम बाबा के मंदिल जाना है। बाबा के मंदिल क्यूं जाना है चाचा जी? बेटा आज तुम्हारा जनम दिन है न, इसलिए किशन चाचा के साथ चले जाओ। फरशाद चड़ा कर और शाम बाबा का आशिरवाद ले लो। पापा आप दीबक बहिया को लेके का जा रहे हो? बेटा आज आपके दीबक बहिया के जनम दिन है न, मैं उसे श्याम बाबा के मंदिर लेकर जा रहा हूँ। क्या? श्याम बाबा के मंदिर? हाँ बेटा, श्याम बाबा के मंदिर। पापा जी मैं भी आपके और दीपक भहिया के साथ शाम बाबा के मंदर जाऊंगे पापा जी मुझे भी ले चलो ना क्यों तुम क्यों जाओगी जरमदिर मेरा मैं जाऊंगा दीपक भहिया में आपके छोटी बैन हूं मैं भी मंदर जाऊंगे आपके साथ और बाबा से आपकी लम्मी उमर के लिए प्रात्ना करूंगी हाँ हाँ क्यों नहीं बेटा तुम दोनों जाओ आज़ो मैं तुम दोनों को तयार कर देती हूँ आज़ो भावी ज़रा जल्दी तयार कर देना बच्चो को भावी हो गए बच्चे तयार लो भावी हो गए दोनों बच्चे तयार जाओ जल्दी हो कर आओ ठीक है भावी जल्दी लोट कर आओ आज़ो बच्चो बिमला, अरे ओ बिमला, कहा हो हाँ जी, क्यू शोर मचा रहे हो, पूरा घर सर पर उठा रख्खा है कहो क्या बात करनी है ओहू, हम बोलें तो घर सर पर उठा रख्खा है और तुम बोलो तो जमेन पर ये देखो, मैं तुमारे दीपक के लिए चैन ले आया चैन ले आए? आप सच में ये बहुट अच्छे हो ओहू, चैन ले आए तो हम अच्छे हो गए, नहीं तो हम बुरे थे अजी मेरो वो मतलब नहीं था, जो आप समझ रहे हो अच्छे ये बताओ, चैन कैसी लगी? बहुत सुन्दर है जी, मेरे दीपक के गले में बहुत सुन्दर लगेगी आने दो दीपक को उसके गले में पहना दूँगी अरे वो आपके लाडले वेटे दिखाई नहीं दे रे, कहा है वो किशन भाया के साथ साम बाबा के मंदिर परशाद चड़ाने गए हैं, आते ही होंगे ये लो भावी जी, बाबा का परशाद, और पंडे जी कह रहे थे, अब ती बार पूरी परिवार को आने एक साथ हुए ठीक है, अगले संडे हम सब साम बाबा के मंदिर चलेंगे, दीपक बेटा, इधर आओ, देखो, तुमारे लिए तुमारे पापा कितना कीमती तोफा लेके आया हैं, ये देखो, सोने की चैन सोनी की चैन, मैं इसे जल्ली मेरे गले में पैना दो, इसको पैन करना मैं अपने सभी दोस्तों को दिखंगा, कि मेरे पापा ने न मुझे सोनी की चैन दिया, ठेंक्यू पापा ठीक है बेटा, इसे गले में डाल के रखना, और हाँ, कहीं खो मत देना इसको ठीक है पापा, मैं इसको बहुत समाल के रखूँगा, इसे कहीं नहीं कूँगा आओ दीपक बेटा, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें ये चैन पैना देते सब्सक्राइब गए हैपी बार्डे दे तो यू एपी बार्डे दे तो यू चाचा जी आप बॉलिंग करों मैं बैटिंग करता हूँ चल ठीक है अरे बेटा दीपक बॉल तो जाड़ियों में चलेगी जादू लेकर ला ठीक है चाचा जी आप फिकर मत करों मैं बॉल अभी लेकर आता हूँ बेटा थोड़ा समल कर जाना जाड़ियों में देख कांटर वाट आना लग जाए गहीं ठीक है चाचा जी मैं अभी बॉल लेकर आता हूँ और समल कर जाता हूँ लेकर आता हूँ किया हुआ चाचा जी बॉल तो कहीं दिखाई नहीं देरी चल मैं दुनवात हूँगा अरे वो रही बॉल तुझे बॉल नहीं दिखाई दी जाल लेकर आ देख वो रही निकाल मिल गई ना तो भी यार चल दीपक अब शाम हो गई है ना भी आब इंतिया तब ठीक है चाचा जी अब कल खेलिए दीपक रोशनी देखो बेटा मैं तुमारे लिए क्याल आया हूँगा पापा जी आप क्या लेकर आया हूँगा देखो बेटा तुमारे लिए मैं तुमारे जैसे एक बहुत ही प्यारी जी पिजिया लेकर आया हूँगा और मेरे लिए क्याले कह रहे चाचा जी दीपक बेटा मैं तुमारे लिए कप्रे लेकर आया हूँगा ये लो ये तो बहुत अच्छी कपड़े हैं चाचा जी आप बहुत अच्छी है रोशनी के लिए गडिया और मेरी लिए कपड़े लेका हैं पापा जी आम खेलने जाए चाचा जी आम खेलने जाए हाँ बेटा जाओ खेलने अरे किशन भेया आज तो बहुत सारा समान ले आया है हमारे लिए भी कुछ लाए है नहीं हाँ हाँ वहाँ भी क्यों नहीं मैं आपके लिए साड़ी लिख रहाया है ये देखो अरे वाँ बहुत संदर साड़ी ये भीया बिलकुल मेरी पसंद की पसंद आई न आपके है न और ये देखो बड़े भीया के लिए में सौन ले कराए है ये लो देखो अरे वाँ ये भी बहुत अच्छे है तुम्हारे भहिया पर बहुत जचे ये हैं दीपक उठो बेटा सुबह हो गई है स्कूल नहीं जाना क्या ममी सोने तो मुझे नीद आ लिया है थोड़ी तीर में उठ जाओंगा सुबह के साथ बज रहे है और आठ बजी तुम्हे स्कूल जाना है जल्दी उठके तैयार हो जाओं ठीक है ममी अरे दीपक तुम्हारे गले में चैन क्यों नहीं दिख री कहीं उतार के तो नहीं रख दी नहीं मम्मी मेरे गले में ही तो थी मैंने तो कहीं नहीं रखी यहीं कहीं गिर गई होगी यहीं कहीं देखो तुमने कहीं उतार के रख दियोगी द्यान से देखो जरा नहीं नहीं मम्मी मुझे अच्छी तरह से याद है मैंने कहीं उतार के नहीं रखी अजी सुनते हो दीपक के बापा कहा हो जरा जल्दी आओ कहा हो जल्दी आओ अरे क्या हुआ सुबह सुबह क्यों चिला रही हो क्या आफ़त आ गई अरे आफ़त ही आ गई है तभी तो मैं चिला रही हूँ क्या हुआ बताओ क्यों परिशान हो रही हो आप जो दीपक के लिए चैन लेकर आये थे न, वो मिल नहीं रही है ना ही इसके गले में और ना ही विस्तर पे मिल रही है अरे ध्यान से देखो, यहीं कहीं होगी आसपास, कहां जायेगी घर में से मैंने तो यहां पे देख ली, कहीं नहीं मिल रही दीपक बेटा, तुम ही ध्यान करो, कहीं रखकर भूल तो नहीं गए नहीं पापाजी, मैंने तो उसको गले से ही नहीं उतारा, मैं कहां रखूंगा मुझे कुछ समझ नहीं आरा, चैन कहां खो गई अरे, क्यों इतना परहिसान हो रही हो यहीं कहीं होगी, मिल जाएगी अरे, क्या हुआ भःया, सुबस बेटना क्यों चिला रहे हो भावी, क्या बात हो गई अरे, क्या बताऊं किसन, जो दीपक को सोने की चैन दी थी थी ना, पताने वो कहां गुम हो गई है मिली नहीं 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 नही शाम बाबा से प्रात्ना करो, चैन मिल जाएगी, टेंशन मतलूआ कैसे ना परेशान हूँ, इतना बड़ा जो नुपसान हो गया है मैं कैसे सेहन करूँ, हे भगवान मैं क्या करूँ भाबी मैं श्याम बाबा के मंदरी जाता हूँ और जाकर उनसे प्रात्ना करता हूँ हो सकता है वो हमारी प्रात्ना सुनने और हमारी चैनल मिल जाए हो सकता नहीं है मिल जाएगी मुझे बाबा पे पूरा भरोसा ठीक है जाओ हो सकता है बाबा की किर्पा हो जाए सुनो जी एक बात कहूं बुरा तो नहीं मानोगे कहो क्या बात है मैं बुरा क्यों मानूँगा मैं फिर कह रही हूं बुरा मत मानना मेरा शक गलत नहीं होगा देखो पहलिया मत भुजाओ जो कहना है साप साप कहो सुनो जी कल जो किसन समान लाया था क्या मतलब है तुमारा किसन की सामान से मेरे कहने का मतलब यह है कि किसन कहीं कामधान तो करता नहीं है फिर वो यही सारा समान कहां से लाया कहीं किसन नहीं तो नहीं यह क्या बखवास कर रही हो तुम किसन पर क्यों इलजाम लगा रही हो देखो मैं इलजाम नहीं लगा रही हूँ मुझे शक है इचेन किसन नहीं चुराई है और उसे बेच कर वो समान लेके आया हो सकता बाकी के पैसे उसके जेब में ही हो विमला तुम मेरे भाई पर चोरी का इलजाम लगा रही हो समझ लो ये अगर बात जूट निकली तो मेरे से बुरा कोई नहीं होगा ठीक है आने दो उसे अभी तूद का दूदर पानी का पानी हो जाएगा भाईया मैं बावा से प्रातना करके आया हूँ हमारे दीपक की चैन बहुत जल्द मिल जाएगी मुझे पूरा ब्रहसा बावा पर अच्छा एक बात बता किशन कल जो तू बजार से समाल लेके आया था उसके लिए तेरे पास पैसे कहां से आये भाईया वह भाईया ये भाईया वह अरे सच-च बता आ तेरे पास पैसे आये कहां से भाईया वह मैंने अपने दोस्त को कुछ दिन पहले पैसे दिये था उसने आप मुझे लोटा दिन उन पैसों से समाल लेकिन ये सबाप क्यूं पूछ रहे हो इसलिए कि तुम जूट बोल रहे हैं, तुम्हारे किसी दोस्त ने तुम्हें पैसे नहीं दिये, तुमने ही दीपक की चैन चुरा कर बेची है, सस्तच बताओ और ना पुलिस के हवाले कर दूँगी सुन रहे हो भया, भावी का कह रही है, चोर कह रही है मुझे, मैं बाबा की कसम खाकर कहता हूँ, मैंने चोरी नहीं की, मैं चोर नहीं हूँ देख क्या रहे हो जी, इसके जेब की तलासी लो, बाकी की रकब इसके जेब में ही होगी भीया तलाशी लेनी की जोट नहीं है समान खाईदने के पाद जो पैसे बचे थे वो यह रहे पर मैंने चोरी नहीं की भीया सच सच बताओ नहीं तुमारी मार मार कर खालो धेड़ दूगा मैं सच कह रहाँ बड़े भीया मैंने दीपा की चैन नहीं चुराई मैं चोर नहीं हूँ बड़े भीया चाहे मार मार कर मेरी काल देड़ दो पर मैंने चोरी नहीं की भीया मैंने चोरी नहीं की तु ऐसे नहीं मानेगा जब तक तुझ मैं मारनने पड़ेगी मुझे मत मारो बड़े भीया मैंने चोई नहीं किया मैं बेकर सो रूँ भीया मुझे मत मारो ताओ जी मेरे पापा को मत मारो तेरा बाप चोर है जिस थाली में खाया उसी थाली में छेद किया सुनो जी मैं कहती हूँ इसे पुलिस के हवाले कर दो ये ऐसे नहीं मानेगा बड़ा ही मकार है अपनी भतीजे की चैन बेच दी बुलाओ पुलिस को मैं कहती हूँ अभी बुलाओ पुलिस को नहीं नहीं हम पुलिस नहीं बलाएंगे आज तक हमारे घर में कभी पुलिस नहीं आई हम अपने फैंसले खुद ही करते हैं और तू किसन निकल जा मेरे घर से अपनी बेटी को लेकर और कभी नहीं आना है नहीं नहीं भीया मुझे घर से मत निकाली मैं इस चोटी सी बच्ची को लेकर कहां जाऊँगा यह आपको इतो घर है इसके लावा मेरे पास रहने को और क्या है मुझ पर दया करो भईया, मुझे घर से भेगर मत करो, कुछ तो रहम करो बड़े भईया रहम और तुझ चोर पर, आज तो चैन बेचिया, कल पूरा घर बेचेगा, निकल जा हमारे घर से ताई जी हमें घर से मत लिकालो, हम कहा जाएंगे कहीं भी मरो हमारे घर से निकल जाओ सुकरमना किशन कि मैंने तुझे पुलिस में नहीं दिया यही सोच कर कि तू जेल चला गया तो तेरी बेटी का क्या होगा निकल जा तू मेरे घर से नालाइक तू मेरे था जा स्टाओ से नालाइक आप जानते हो कि यहां आप तो जानते हो मैंने चोरी नहीं की फिर भी भाइया भावी ने मुझे और मेरी बेटी को हम दौनों को घर से निकाल दिया अब मैं इस चोटी सी बच्ची को लेकर कहां जाओं बाबा कहां जाओं उठो पापा आपको क्या हो गया पापा उठो पापा आखे खोलो पापा ए शाम बाबा ये मेरे पापा को क्या हो गया ये कुछ बोलते क्यों नहीं मेरे पापा को कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा ए शाम बाबा मेरे पापा को ठीक कर दो क्या हुआ बेटा तुम क्यों परिशान हुआ और इन्हें क्या हुआ पता नहीं बाबाजी मेरे पापा को क्या हो गया हुआ ये उठ भी निरे हैं और बोल भी निरे हैं बाबाजी हमारे ताउजी ने पापा को बहुत मारा और चोर केकर घर से लिकाल दिया हम जानते हैं बेटी तुम चिंता मत करो तुमारे पापा बिल्कु ठीक हो जाएंगे बेटा रोश्नी तुम परिशान क्यों हो रही हो मैं बिल्कु ठीक हूँ पर ये सब कुछ हुआ कैसे मुझे क्या हो गया था बेटा पापा पता नहीं बोलते बोलते कैसे भ्योश हो गए मैंने आपको बहुत उठाया पूठी नहीं रहतें एक बाबाजी आएंगे आएंग उन्होंने मुझे चुपकर आया और आपके सर पर हाथ फेट कर चले गए फिर आप ठीक हो गए क्या कह रही हो बेटी किसी बाबा ने मेरी सर पर हाथ फिराया और मैं ठीक हो गया मैं समझ गया वो कोई और नहीं हो सकते हैं वो जरूर मेरी शाम बाबा ही होंगे जै श्री शाम चलो बेटा शाम बाबा के मंदर चलते हैं चलो लोशनी बेटा तुम्हें भूख तो नहीं जागी नहीं पापा मुझे भूख नहीं लगरी मुझे नीद आ रही है नीद आ रही है तो सोजाओ बेटा आजाओ लोशनी बेटा रही है मैं हूँ दुनिया से हारा दे दे मुझे को सहारा मैं हूँ दुनिया से हारा दे दे मुझे को सहारा खाटू वाले बाबा मेरे शां मेरे सांवरे मेरे सांवरे मेरे सांवरे मेरे सांवरे पहली बार आज आज इस दर पे खाली हाथ में आया हूँ आंखों में आंसू है दिल में कुछ उमी दे लाया हूँ पहली बार आज इस दर पे खाली हाथ में आया हूँ आंखों में आंसू है दिल में कुछ उमी दे लाया हूँ कुछ उमी दे लाया हूँ सुन ले पुकार मेरी मत कर दे न देरी तुझ पे भरोसा है तमाँ मेरे सावरे मैं क्या हूँ कैसा हूँ बाबा मैं जानू या तू जाने कौन बुरा है कौन भला है ये दुनिया क्या पहचाने मैं क्या हूँ कैसा हूँ बाबा मैं जानू या तू जाने कौन बुरा है कौन भला है ये दुनिया क्या पहचाने कैसी कठिन घड़ी है बात कितनी बड़ी है मेरे अपने लगाते हैं इल जान मेरे सावरे शरन पड़ा हूँ तेरी सिर पे हाथ दया का धर दे तूँ आज दूद को दूद और पानी को पानी कर दे तूँ शरन पड़ा हूँ तेरी सिर पे हाथ दया का धर दे तूँ सब है तेरे हाथ फिर क्यों मेरे साथ हो रहा है तू बदना हो रहा है तू बदना मेरे साथ रे मेरे साथ रे मेरे साथ रे मेरे साथ रे पापा जी मुझे रोष्णी और चाचा जी की याद आ रही है नजाने वो कहांगे खबरदार दीपक जो उनका नाम लिया वो हमारे कुछ नी है वो चोड थे इसलिए उनको घर से निकाल दिया आज के बाद उनका नाम लिया न तो बहुत मारूंगी मेरा दिल भी यही कहता है कि किसन ऐसा नहीं कर सकता पापा जी चाचा जी को घर ले आओ न मुझे उनके बना अच्छा नहीं लगता तुम बाप बेटू के अकल पे पत्थर पड़ गये है क्या जो उन्हें घर लाने की सोच रहे हो घर में और कुछ चुरवाना बाकी है तो उन्हें बला लो जो प्रहो बिमला मेरा भाई चोर नहीं है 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 क्या हुआ बेटा क्यों परिशान बैठी हो कुछ नहीं बाबा तुम जूट बोल रही हो हुआ था तुम्हारे बेटे की चैन खो गई थी न जिसका इल्जाम तुम ने अपने सीधे साधे देवर किशन पर लगाया है और उसको मार पीट कर उसकी मासूम बेटी के साथ उसको घर से निकाल दिया बोलो ये सच है के नहीं ये सच है बाबा हमने उसे मार पीट कर घर से निकाल दिया लेकिन चैन भी तो गायब हो गई थी न चैन खो जरूर गई थी मगर किसी ने चोरी नहीं की जब तुम्हारा बेटा दीपक क्रिकिट खेल रहा था उसकी बाब जाडियों में चली गई थी बाब तो उसको मिल गई थी मगर उसकी चैन का कुंदा घेला होने की वज़े से चैन वहीं गिर गई थी और तुम लोग ने समझा के चैन किसन ने चुरा ली है अब तुम वहीं जाके देखो चैन तुम्हें वहीं पड़ी मिलेगी बावा मेरी पति को ठीक कर दो आप ही उन्हें ठीक कर सकते हो अगर तुम अपने पति को ठीक रखना चाहती हो तो जाओ अपने देवर और उस बच्ची को अपने घर पर लेया और उनसे माफी मांगो तुम्हारे पती ठीक हो जाएंगे, हेगर जाओ, कहीं देर न हो जाए मैं अभी जाती हूँ, उनसे माफी मांगकर उन्हें घर ले आती हूँ पर भावा, मैं उन्हें धूनूंगी कहा हूँ मिल जाएंगे, सोना रोड पर जो नया मंदिर है, वो वहीं होंगे अरे भावी, आप यहाँ? किशन भेया, मुझे माफ कर दो, मुझसे अपराद हो गया, मुझे शमा कर दो भेया, और घर चलो भावी, आप माफी क्यों मांग रही हो? आप इतना पहिशान क्यों? क्या बात है? किशन भेया, तुमारे भेया की तब्यक बहुत खराब है, जल्दी घर चलो यह का गहरी है, भेया की तब्यस है नहीं है, चलो जली जलो, घर चलते हैं आओ भेया, भेया, क्या हो गया भेया, आके खोलो भेया, देखो मैं आ गया, भेया, तुमारा किशन आ गया भेया, आके खोलो भेया हे शाम बाबा, मेरे भेया को ठीक कर दो बाबा, ठीक कर दो बाबा, मेरे भेया को ठीक कर दो तुम तो हारे का सहारा हो बाबा, हम सब का, तुम ही तो सहारा हो बाबा, बाबा, मेरे भेया को ठीक कर दो बाबा, ठीक कर दो बाबी, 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 देखो, देखो भिया को हो चाग्या, हमारी प्रात्ना बाबा ने सुल ली, सुल ली हमारी श्याम बाबा ने, देखो, देखो भिया ठीक हो गए, ये सब मेरे बाबा का ही चमतकार है, ये श्याम बाबा का चमतकार है, किसी ने सच कहा है, हारे के साहरे हो तुम बाबा, किसन मेरे भाई, कहा है तु, घरा जा किसन मेरे भाई, घरा जा, बड़े भिया, मैं यहां हूं तुम्हारे पास, मैं मैं वापस आ गया UP मुझे माफ कर दे मैने तेरे साथ मैने बहुत गलत भ्याभार किया है मुझे माफ कर दे मेरे भाई मुझे माफ कर दे कैसी बात कर रो很好 मुझे-अब मुझे ऑदिक आरहे है आब मुझे डाठ सकते हो हैordu दीपक की चैन जाडियों में गिर गई थी, एक बाबा आये, उन्होंने बताया, किशन बिलकुल निर्दोस है, हमने इनके साथ अन्याय किया, जिसकी वज़े से आप पे परेशान ही आई, अब हम जीवन में ऐसी गलती कभी नहीं करेंगे, अब ये रिस्तों के दोर कभी नही दूटेगी, भाबी, वो बाबा कोई और नहीं, सेम साम बाबा ही थे, जिन्नों ने हमारे परिवार को फिर से एक कर दिया, भाईया, हम सब मिलकर बस बाबा शाम का शुक्रियाद अगरते हैं, बोलो खाटू नरेश की जे,